नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सौरभ गर्ग और मैं आपका स्वागत करता हूं SG Autovlogs के एक फ्रेश वीडियो में। तो भाई आज मैं आया हुआ हूँ नेक्सा के शोरूम राणा मोटर्स गुड़गांव में। तो भाई आप सबको पता है मारुति की Baleno लॉन्च हो चुकी है और आज हमारे सामने Baleno खड़ी हुई है, the new Baleno. इसकी एक नई टैगलाइन दी गई है मारुति की तरफ से, वो है टेक गोज और बोल्ड। तो भाई गाड़ी बहुत ही बढ़िया है और अब आज हम इसका रिव्यू करने वाले हैं। इसके बारे में सारे फीचर्स वगैरह के बारे में आपके साथ शेयर करेंगे कि गाड़ी में क्या क्या दिया गया है, क्या प्राइस रेंज है, क्या लेंथ वगैरह है, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो भाई वीडियो के एंड तक बने रहे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। नेक्सा के शोरूम आए हुए थे तो भाई ये है अभिषेक भाई और ये हमारे सेल्स एग्जीक्यूटिव भी बोलो, रिलेशनशिप मैनेजर भी है नेक्सा राणा मोटर्स के। तो भाई किसी को भी Baleno वगैरह ख़रीदनी हो नया मॉडल की तो भाई से आके मिले राणा मोटर्स। भाई अपना एड्रेस वगैरह बता दो।
Rana Motors, Gurgaon, near by Rajiv Chowk, Beriwala Bagh, that's it.
तो भाई किसी को भी गाड़ी वगैरह खरीदनी हो तो भाई अभिषेक भाई से ज़रूर आके मिले। और हाँ एक बात और, तो भाई की बॉडी वगैरह देख सकते हैं। और इसका एक राज ये है कि भाई भी अपना एक फिटनेस चैनल चलाते हैं अभिषेक फिटनेस के नाम से। तो भाई आपको कोई फिटनेस टिप्स भी चाहिए तो भाई का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, अभिषेक फिटनेस के नाम से भाई का चैनल है। तो भाई अगर गाड़ी के बारे में पता करना हो या फिटनेस के बारे में पता करना हो तो दोनों चीज़ों के लिए भाई साहब मिल सकते हैं।
जाइए, अभिषेक फिटनेस के नाम से मेरा चैनल है, सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो देखिए और उसको शेयर कीजिए। और अगर कोई आपको टिप्स चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। सो मैं कोशिश करूँगा उसके ऊपर वीडियो बनाने की।
तो भाई का मैं चैनल का लिंक और भाई का चैनल का नाम भी मैं अपने यहाँ पे स्क्रीन पर आपके डाल दूंगा, आप देख सकते हैं वहाँ पर और जाके ज़रूर चेक करिए।
चलो जी।
तो चलिए भाई बात करते हैं गाड़ी के बारे में। और सबसे पहले गाड़ी की मैं आपको बता दूं डायमेंशंस के बारे में। तो डायमेंशंस इसमें आपको मिलेगी 3990 mm की आपको लेंथ मिल जाएगी, 1745 mm की इसमें आपको चौड़ाई मिल जाएगी। और बात करें अगर हाइट की तो हाइट मिल जाने वाली है आपको 1500 mm की। और वहीं आप अगर बात करें हम इसके व्हील बेस की तो व्हील बेस आपको मिल जाने वाला है 2520 mm का। और अगर बात करें इसके वेट वगैरह की तो कर्व वेट मिलेगा जो आपको वो है 920 से 955 किलो के बीच में। और बात करें ग्रॉस वेट की तो ग्रॉस वेट आपको मिलने वाला है 1410 किलो का। तो भाई अब हम बात करते हैं इसके फ्रंट लुक के बारे में। तो फ्रंट लुक आप देख ही सकते हैं काफ़ी स्पोर्टी सा दिया गया है, काफ़ी क्लासी लग रहा है। और मारुति ने इसके लुक को काफ़ी एलिगेंट बनाने की कोशिश की है और जो कि लग भी रहा है, काफ़ी प्यारा लुक लग रहा है और काफ़ी अच्छा निकल के आ रहा है। बात करें इसके हेडलैम्प वगैरह के बारे में तो हेडलैम्प आप देख ही सकते हैं, LED headlamp दी गई है प्रोजेक्टर्स के साथ। और इसमें आपको क्यूबिक वाले DRL भी देखने को मिलेगा, 3 क्यूबिक टाइप के DRLs इसमें ऑफर किए गए हैं कंपनी की तरफ से, जो कि इसके लुक को काफ़ी इन्हेंस कर रहे हैं। और बात करें इसके सेंटर की तो सेंटर में आपको एक क्रोम ग्रिल देखने को मिलेगी, उसके ऊपर हनीकॉम्ब टाइप का डिज़ाइन देखने को मिलेगा, उसके सेंटर में सुजुकी का लोगो भी आपको देखने को मिल जाएगा। और बात करें वहीं फॉग लैंप की तो फॉग लैंप भी आपको LED के साथ ऑफर की गई है और उनके ऊपर आपको एक क्रोम की स्ट्रिप देखने को मिल जाएगी जो कि काफ़ी अच्छी लग रही है दोस्तों। और वहीं अगर हम बात करें इसके एक क्रोम है जो इसके हेडलाइट से चालू होके इस वाली हेडलाइट से चालू होके और उस वाली हेडलाइट तक जाती है, जो कि इसको आपस में जोड़ते हुए दिखाता है दोनों हेडलाइटों को, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है दोस्तों। और अब हम बात करेंगे इसके साइड प्रोफाइल के बारे में। उससे पहले मैं आपको बता दूं जो बोनट का डिज़ाइन है वो पुरानी वाली Baleno से चेंज कर दिया गया है। अब इसमें i20 type का Baleno बोनट लगा दिया गया है, बीच में कट देके। पहले वो आगे से ही खुल जाता था, बट अब इसमें बीच में कट है, जो कि थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश की है। बात करें इसके साइड प्रोफाइल के बारे में, तो साइड प्रोफाइल में सबसे पहले हम बात करते हैं इसके टायर के बारे में। तो दोस्तों इसमें आपको 16 इंचेस का dual tone diamond cut alloy wheel मिल जाने वाला है, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसकी प्रोफाइल है 195 55 R16। तो भाई इसके थोड़ा सा जो रेडियल प्रोफाइल है वो थोड़ी सी कम कर दी गई है, जिसकी वजह से ये थोड़ा सा काफ़ी अलग सा लुक निकल के आ रहा है टायर का। और भाई ये लुक भी काफ़ी प्यारा कर दिया गया है। इसमें आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिल जाएंगे और रियर में ड्रम ब्रेक मिल जाने वाले हैं। और बात करें इसके कलर की, तो ये कलर है आपको नेक्सा ब्लू। और इसमें आपको जो टर्न इंडिकेटर है वो ORVM पर मिलेगा और ORVM पर ही आपको एक 360 डिग्री कैमरे का एक कैमरा मिल जाने वाला है, जो कि यहाँ पर प्लेसमेंट किया गया है। और बात करें इसके हैंडल्स के बारे में, तो इसमें आपको क्रोम हैंडल ऑफर किए गए हैं कंपनी की तरफ से। उसके साथ आपको एक रिक्वेस्ट सेंसर भी ऑफर कर दिया गया है। और एक क्रोम हैंडल्स की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी लग रही है देखने में। तो भाई मारुति ने इस बार अपने क्वालिटी पर तो काम किया है, थोड़ा सा अच्छा लग रहा है और मजबूती पर भी थोड़ा सा काम किया है। और एक क्रोम स्ट्रिप आपको डोर्स पर भी देखने को मिल जाएगी, जो कि यहाँ से लेके आगे तक जाती है, जो कि काफ़ी प्यारी लग रही है। आप देख सकते हैं यहाँ से लेके और पूरे दोनों डोर्स तक आगे तक जाती है, मिरर तक। और बात करें अगर फ्यूल टैंक की, तो फ्यूल टैंक आपको वही 37 लीटर वाला मिलने वाला है पेट्रोल इंजन के साथ। तो पेट्रोल डाल सकते हैं इसमें 37 लीटर की कैपेसिटी के साथ आप। और भाई बात करता हूँ अब इसके रूफ़ की, तो रूफ़ पर आपको नॉर्मल एंटीना देखने को मिलेगा। शार्क फिन नहीं दिया है अभी भी कंपनी ने, हालांकि शार्क फिन दे देना चाहिए था बट अभी नहीं दिया है। अब हम बात करते हैं इसके रियर प्रोफाइल के बारे में। और रियर में सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी टेल लैम्प के बारे में। तो दोस्तों इस गाड़ी में जो टेल लैम्प दी गई है वो आपको LED ही दी गई है। आप देख सकते हैं जो डिज़ाइन आपको हेडलाइट में देखने को मिला था वही डिज़ाइन आपको टेल लैम्प में भी देखने को मिलेगा, क्यूबिक टाइप का। जब हम ब्रेक प्रेस करेंगे तो ये क्यूबिक वाली लाइटें जलेंगी 3, और ऊपर की साइड में आपको डे टाइम रनिंग लाइटें भी देखने को मिल जाएंगी, जो कि 4 लाइटें हैं आप देख सकते हैं। और बीच में आपको लैंप, बीच में आपको टर्न इंडिकेटर और रिवर्स लाइट का स्विच भी देखने को मिल जाएगा। बात करें बूट की, तो बूट आपको देख सकते हैं, बूट ओपन करने के लिए रिक्वेस्ट सेंसर दिया गया है, क्लोज करने के लिए ग्रैब हैंडल भी दिया गया है। और बात करें अगर नीचे की साइड में, तो नीचे बूट की कैपेसिटी है जो वो है 318 लीटर की। तो पहले से बूट कम कर दिया गया है, पहले Baleno में 339 लीटर का बूट आता था बट अभी 318 लीटर का कर दिया गया है। बट इसमें अब आपको एक लैंप मिल जाएगी बूट में और एक हुक भी मिल जाएगा। और बात करें इसके स्पेयर व्हील की, तो स्पेयर व्हील आपको वही 15 इंच वाला मिलने वाला है। तो 15 इंच का आपको इसमें स्पेयर व्हील देखने को मिल जाएगा। सभी मॉडल्स में आपको 15 इंच का मिलने वाला है। और भाई अब हम बात करते हैं इसके पार्सल ट्रे की, तो इस वाले मॉडल में आपको पार्सल ट्रे भी ऑफर की गई है और इसी मॉडल में नहीं, आपको पार्सल ट्रे सभी मॉडल्स में मिल जाएगी। इवन सिग्मा Base model में भी आपको पार्सल ट्रे देखने को मिल जाएगी दोस्तों। तो भाई अब हम इसके बूट को बंद कर देते हैं और चलते हैं आगे की तरफ। तो भाई डोर्स के बारे में बात करने से पहले हम बात करते हैं डोर्स गिलास के बारे में। तो भाई इसमें जो गिलास लगाए गए हैं वो लगाए गए हैं यूवी कट वाले गिलास, मतलब जो अल्ट्रा वायलेट किरण धूप में खड़े रहने से गाड़ी के अंदर आती हैं और गाड़ी को गर्म करती हैं, ये उनको अंदर आने से रोकेगा और गाड़ी को अंदर से ठंडी रखने में मदद करेगा। तो भाई ये काफ़ी कूल फीचर है और काफ़ी अच्छा फीचर दिया है इस बार कंपनी ने और ये काफ़ी बढ़िया है। और अब बात करते हैं इसके डोर्स के बारे में। तो डोर्स में आपको जो फैब्रिक फिनिश दी गई है वो दी गई है ब्लू कलर की, नेवी ब्लू फैब्रिक दिया गया है इसमें आपको हैंडरेस्ट पर, और स्टिचिंग वगैरह काफ़ी प्यारी दी गई है और काफ़ी अच्छी लग रही है। उसके आगे आपको पियानो ब्लैक फिनिश की फिनिशिंग दी गई है, जिसके बीच में आपको पावर विंडो का स्विच मिल जाएगा। बात करें डोर हैंडल की, डोर हैंडल आपको क्रोम फिनिश के साथ ही दिया गया है। नीचे की साइड में आपको एक बोतल होल्डर ऑफर किया गया है, थोड़ी सी जगह और दी गई है और एक स्पीकर की प्लेसमेंट भी आपको इसमें दे दी गई है। अब बात करते हैं इसके अंदर चल के, तो भाई अंदर आपको स्पेस वगैरह दिख ही रहा होगा बाहर से कि कितना अच्छा दिया गया है। बात करें सीट की क्वालिटी की, तो सीट की क्वालिटी में कोई नो डाउट कोई दिक्कत नहीं है, काफ़ी अच्छी दी गई है, फैब्रिक वगैरह काफ़ी बढ़िया है। और अब मैं आपको इसमें अंदर चल के बताता हूँ कि इसमें क्या स्पेस वगैरह है और क्या क्या दिया गया है। तो भाई चलते हैं अंदर। तो भाई आप देख सकते हैं मैं काफ़ी आसानी से इसमें अंदर बैठ गया हूँ, मुझे बैठने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। बात करें इसके नी रूम वगैरह की, तो नी रूम इसमें आपको काफ़ी अच्छा खासा मिल जाने वाला है नी रूम। भाई आगे भी देख सकते हैं आप, बंदा बैठा हुआ है फिर भी अच्छा खासा नी रूम है। बात करें थाई सपोर्ट वगैरह की, तो वो भी आपको बहुत अच्छी खासी मिल जाने वाली है। और बात करें अगर इसके हाइट वगैरह की, तो हाइट वगैरह आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया है। आप प्रॉपर जज नहीं कर पा रहे होंगे, बट हाइट वगैरह भी काफ़ी अच्छी है। स्पेस वगैरह के मामले में कोई कमी नहीं है भाई गाड़ी में। और बात करें यहाँ सेंटर की, तो सेंटर में आपको आगे की साइड में एक हैंड रेस्ट ऑफर किया गया है कंपनी की तरफ से, और उसमें ही आपको पीछे की साइड में रियर एसी वेंट भी ऑफर कर दिए गए हैं इस मॉडल में। और नीचे की साइड में आपको दो चार्जिंग सॉकेट देखने को मिलेंगे USB type के, आप इसमें कोई भी फ़ोन लगा के चार्ज कर सकते हैं। और उसके नीचे भी आपको एक थोड़ा सा स्पेस मिलेगा कोई फ़ोन वगैरह रखने के लिए।
तो भाई बात करें रूफ लैंप की, तो रूफ लैंप आपको इसमें डबल मिल जाने वाली है, एक पीछे की साइड में, बीच में और एक आगे की साइड में, जो कि इसमें आपको नाइट में कोई भी विजन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। और भाई अभी इसमें आपको देख सकते हैं 360 डिग्री कैमरा चला हुआ है। तो 360 डिग्री कैमरा कैसे काम करता है वो आप देख सकते हैं, कितना प्यारा लुक आ रहा है इसमें कैमरों का। और इसमें आप चारों तरफ से गाड़ी को देख सकते हैं।
तो भाई अब हम बात करते हैं इस गाड़ी के फ्रंट इंटीरियर के बारे में। और सबसे पहले हम बात करेंगे ड्राइवर सीट के बारे में। तो इस ड्राइवर सीट को आप हाइट एडजस्ट भी कर सकते हैं, रिक्लाइन एंगल पर भी सेट कर सकते हैं और आगे पीछे भी आप सेट कर सकते हैं। और आप लुक देख सकते हैं, यहाँ पर नीचे की साइड में आप यहाँ से बोनट हुड ओपन कर पाएंगे और उसके बगल में ही फ्यूल का लीवर ओपन करने का स्विच भी यहीं पर दे दिया गया है। पहले नीचे दिया जाता था, उसके ऊपर थोड़ा सा स्पेस है। और यहाँ पर काफ़ी सारे बटन दिए गए हैं, इन सारे बटन्स के बारे में भी आगे बात करेंगे। भाई देख सकते हैं ये ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन है, 360 डिग्री कैमरा का है, हेडलैम्प लेवल करने का स्विच, नीचे ऑटो ऑन ऑफ का स्विच और स्टार्ट स्टॉप का स्विच भी यहाँ पर दिया गया है। और ऊपर जो है वो आपको हेडसअप डिस्प्ले के सारे स्विच दिए गए हैं। तो भाई चलते हैं अंदर और बात करते हैं इसके स्टीयरिंग के बारे में। तो स्टीयरिंग जो आपको इसमें दी गई है वो दी गई है 3 स्पोक स्टीयरिंग और फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग है ये। और इस स्टीयरिंग को आप ड्यूल टोन भी कह सकते हैं। इसमें आपको लेदर रैप्ड स्टीयरिंग दी गई है ऊपर की साइड से और नीचे की साइड में वुडन टच भी ऑफर कर दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। और इसमें इसका लेफ्ट साइड में आपको इंफोटेनमेंट के स्विच देखने को मिलेंगे और राइट साइड में आपको क्रूज कंट्रोल के स्विच भी देखने को मिल जाएंगे। सेंटर में सुजुकी का लोगो और एयरबैग की बैजिंग और नीचे की साइड में आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के स्विच भी स्टीयरिंग पर ही मिल जाने वाले हैं। और बात करें एसी वेंट्स की तो देखिए आप कितने प्यारी लुक लग रही है, piano black finish, silver finish, काफ़ी कॉम्बिनेशन सा डिज़ाइन दिया गया है। और ये वाले स्विच आपको हेडलाइट के मिलेंगे और इस साइड आपको वाइपर के कंट्रोल्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो भाई इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर से पहले मैं आपको बता दूं, इसमें जो स्क्रीन दी गई है इंफोटेनमेंट सिस्टम की वो दी गई है 9 इंचेस की। और उसके नीचे जो एसी वेंट्स दिए गए हैं वो आपको क्रोम स्ट्रिप के साथ दिए गए हैं, जो कि काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और नीचे की साइड में आपको ऑटोमेटिक एसी दी गई है और ये आपको सभी मॉडल्स में ऑटोमेटिक एसी ऑफर कर दी गई है। ये आपको सभी मॉडल्स में सेम मिलने वाली है, एसी ऑन ऑफ का, डिफॉगर वगैरह का। और आपको डिफॉगर भी सभी मॉडल्स में मिल जाने वाले हैं। इस बटन से आप एसी और हीटर चालू कर सकते हैं और उधर वाले बटन से आप फैंस की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। तो भाई ऑटोमेटिक एसी ऑफर कर दी गई है। नीचे की साइड में आपको USB socket दिया गया है और एक 12 वाट का चार्जिंग सॉकेट भी दिया गया है। और इसके नीचे एक पैड टाइप का स्पेस दिया गया है और 2 कप होल्डर भी मिल जाएंगे आपको इसमें। और बात करें गियर की तो 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स दिया गया है क्रोम स्ट्रिप के साथ। और भाई बात करें इसके हैंड ब्रेक की तो हैंड ब्रेक में भी आपको क्रोम का बटन देखने को मिल जाएगा। और एक अच्छी चीज़ भाई ये है कि इसमें आपको कंपनी की तरफ से हैंड रेस्ट ऑफर कर दिया गया है टॉप मॉडल में, और आप इसे अपने अकॉर्डिंग आगे पीछे एडजस्ट कर सकते हैं इस हैंड रेस्ट को। और भाई इसको खोल के देखते हैं तो इसमें भी आपको थोड़ा सा स्पेस मिल जाएगा अंदर, ज़्यादा तो नहीं है बस थोड़ा बहुत आप सामान वगैरह रख सकते हैं इस हैंड रेस्ट में भी। अब मैं आपको बता दूं कि इसमें ग्लव बॉक्स जो दिया गया है काफ़ी डीप दिया गया है, बट एक कमी है, आपको कूल्ड ग्लव बॉक्स देखने को नहीं मिलेगा। भाई कूल्ड ग्लव बॉक्स दे देना चाहिए था जब इतने सारे फीचर दिए हैं तो। बाकी डैशबोर्ड की जो लुक है वो काफ़ी अच्छा है और क्वालिटी भी डैशबोर्ड की काफ़ी बढ़िया है। जो प्लास्टिक वगैरह यूज़ की गई है काफ़ी अच्छी प्लास्टिक यूज़ की गई है इस बार Baleno में, काफ़ी बढ़िया है, तो अच्छी लग रही है देखने में। और बात करें IRVM की तो आपको ऑटो डिमर इसमें IRVM मिल जाएगा, अपने आप ये डिम और हाई हो जाएगा।
और भाई बात करें सनवाइज़र की, तो सनवाइज़र पर आपको वैनिटी मिरर ऑफर कर दिया गया है विद पडल लैंप। भाई इसमें आपको लैंप भी मिल जाएगी सनवाइज़र में। तो भाई आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी चीज़ें यूज़ की गई हैं। भाई ड्राइवर साइड वाले सनवाइज़र पर भी आपको मिरर देखने को मिल जाएगा विद लैंप। तो भाई क्वालिटी का और चीज़ों का भी काफ़ी ध्यान रखा गया है, बट कुछ कमियां हैं जैसे कि ग्लव बॉक्स आपको कूल्ड नहीं दिया गया, कोई बात नहीं। बाकी IRVM आपको ऑटो ही दिया गया है। अब मैं आपको बता दूं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको टोटली एनालॉग दिया गया है, बीच में एक MID दी गई है जो कि डिजिटल है। तो भाई इसमें 8000 RPM तक का आपको RPM metre मिलेगा और 220 की स्पीड का स्पीडोमीटर देखने को मिल जाएगा। RPM metre में ही आपको टेम्परेचर देखा मीटर मिल जाएगा और जो फ्यूल का मीटर है वो आपको स्पीडोमीटर में दिया गया है। सारी वार्निंग लाइट्स वगैरह दी गई है। बात करें MID screen की, तो MID screen पर आप देख सकते हैं जैसे ही हम डोर ओपन कर रहे हैं उसका भी सिंबल आ रहा है, लो फ्यूल वार्निंग का भी सिंबल आ रहा है इसमें। और भाई अब दिखा दूँ मैं आपको, इसमें 8.2 की 2 kmpl की फ्यूल इकोनॉमी दिखा रहा है क्योंकि गाड़ी खड़ी है, दोनों डोर्स ओपन है तो दोनों डोर्स को ओपन करने का दिखा रहा है ये। देखिए दोनों डोर्स ओपन है तो उसमें भी ये साइन आ रहा था। और ये फ्यूल इकोनॉमी वगैरह, रेंज वगैरह, और भाई गाड़ी कितनी चल चुकी है, ये सारी चीज़ें, ड्राइविंग टाइम वगैरह देखिए 2 घंटे चल चुकी है ये गाड़ी। और टोटल आइडल स्टॉप टाइम भी दिखाता है, गाड़ी मोशन फ्रंट कितना है इसमें। और भाई ये टॉर्क के बारे में भी आपको बताता है, टॉर्क और पावर इसने कहाँ पर कितनी यूज़ करी है, आप अलग अलग वो सारी चीज़ें इसमें बताएगा। और भाई बार बार डोर ओपन हो रहे हैं तो उसका साइन आ जा रहा है बार बार जैसे ही डोर ओपन हो रहे हैं। तो भाई टॉर्क वगैरह, एक्सेलरेशन, ब्रेक आपने कितनी बार कहाँ कहाँ लिया है, वो सारी चीज़ें इसमें आपको मिल जाने वाली हैं इस छोटी सी MID में। तो भाई काफ़ी यूनिक सी MID दी गई है, काफ़ी फीचरेबल MID है ये। तो भाई अब हम बात करते हैं इसके एक यूनिक फीचर के बारे में जो कि है इसका हेड्स अप डिस्प्ले। तो भाई इस डिस्प्ले पर भी आप सारी जो इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की जानकारी वो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। और इस डिस्प्ले में आपको ये सेगमेंट फर्स्ट डिस्प्ले दी गई है और इसको आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं। इसको आप ऑन ऑफ वगैरह सब कर सकते हैं। यहाँ पर इसके बटन दिए गए हैं, यहाँ से आप इसकी ब्राइटनेस वगैरह या सब चीज़ें यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। और भाई आप इसे क्लोज़ और ओपन भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये डिस्प्ले ओपन रहे तो आप इसे ओपन रख सकते हैं और चाहे तो क्लोज़ भी कर सकते हैं। इस तरीके से ये ओपन क्लोज़ हो जाती है भाई। और अब हम बात करते हैं इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम के बारे में। तो भाई बात करते हैं इंफोटेनमेंट सिस्टम के बारे में। तो इस वाले बटन से आप इसके 360 डिग्री कैमरा को रन करके आप देख सकते हैं। आपके सराउंडेड कोई गाड़ी या कोई व्हीकल वगैरह पार्क है तो आप इसे इजीली देख सकते हैं। बाकी इसमें आपको और भी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, जैसे एक फ्यूल इकोनॉमी वगैरह, बाकी सारी चीज़ें। और एंड्रॉयड एप्पल कारप्ले तो ये सपोर्ट करता ही है। बाकी इसमें एक नई चीज़ और ऐड करी है Maruti suzuki ने, वो है सुजुकी कनेक्ट। और सुजुकी कनेक्ट को आप अपने फ़ोन से डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं और उसमें आप ये देख सकते हैं कि जब भी आप अपनी गाड़ी को किसी के हाथ में दें और गाड़ी कहीं बाहर जाए, अगर आपके पास ना रहे तो आप अपने फ़ोन में देख सकते हैं कि गाड़ी कहाँ पर है और कितनी चली है, कितनी बार स्टार्ट हुई है, कितनी बार रुकी है। सारी चीज़ें आपको अपने फ़ोन में पता लगती रहेगी इसी सुजुकी कनेक्ट से। और भाई ऑटो ऑटोमेटिक एसी के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया था इसमें। तो भाई अब हम बात करते हैं इसके इंजन के बारे में। तो अब हम पहले बोनेट खोल लेते हैं। तो बोनेट खोल के मैं आपको दिखा देता हूँ इसके इंजन के बारे में। तो इंजन भाई अब काफ़ी रिफाइन कर दिया गया है, पहले से भी इंजन नॉइज़ वगैरह काफ़ी कम आती है अंदर। और अभी आप देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट भी है तब भी पता नहीं चल रहा है इंजन स्टार्ट है। और नीचे की साइड में आप देख सकते हैं प्लेटें लगा दी गई है और ऊपर भी इंसुलेशन कर दिया गया है ताकि इंजन की आवाज़ अंदर ना आए। और नीचे की साइड से भी कवर किया गया है ताकि चूहे वगैरह भी गाड़ी में ना घुस सके। और ये एयर इनटेक का भी पहले नीचे की साइड होता था, ये अब ऊपर कर दिया है ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो सके। और भाई अब हम बात करते हैं इस गाड़ी के पावर के बारे में। तो भाई ये गाड़ी आपको 88 bhp की पावर जनरेट करती है 6000 RPM पर और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है 4400 RPM पर। और अगर वहीं बात करें इसमें आपको एवरेज की, तो एवरेज आपको मिलेगी मैनुअल गियर बॉक्स में आपको 22.34 kmpl की। और वहीं बात करें ऑटोमेटिक गियर बॉक्स में, वो आपको अप्रोक्स 23 kmpl की माइलेज आपको ऑफर कर दी गई है कंपनी की तरफ से। और बात करें इंजन आपको वही 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन ऑफर किया गया है। तो भाई इंजन में ज़्यादा चेंज तो नहीं है, बट रिफाइन कर दिया गया है, जिसकी वजह से इसकी माइलेज वगैरह काफ़ी बढ़ गई है। तो भाई गाड़ी में जो भी नए नए फीचर्स थे उन सब के बारे में मैंने आपको बता दिया, इंजन के बारे में और सारे नए नए फीचर्स के बारे में भी मैंने आपको बता दिया। तो भाई आपको गाड़ी कैसी लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अच्छी ना लगी हो तो डिसलाइक भी कर दें दोस्तों। और मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।